नमस्कार दोस्तों, मैं Ashok sir Anjali coaching centre Phulparas में आपका स्वागत करता हूं। फ्रेंड्स, आज के क्लास शुरू करने से पहले आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट है कि यदि आप इस चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को दबा दें, जिससे आगे आने वाले वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिल सके। तो चलिए समय न गवाते हुए शुरू करते हैं आज का क्लास।
फ्रेंड्स, आज की क्लास में हम टेंथ क्लास के केमिस्ट्री का दूसरा चैप्टर अम्ल क्षारक और लवण का दूसरा क्लास करेंगे। हम लोग इस क्लास एक पहला क्लास हम लोग पढ़ चुके हैं, जिसका वीडियो प्लेलिस्ट में है, जाके आप देख सकते हैं, या इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स से भी आप देख सकते हैं, वहाँ भी इसका लिंक डाल दिए हैं, आप देख लीजिए, और प्लेलिस्ट से भी जाके देख सकते हैं आप। और ये हम लोगों का आज है सेकेंड पार्ट होगा उस चैप्टर का। तो फ्रेंड्स, क्लास शुरू करने से पहले आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट है कि यदि आपने अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर घंटी के आइकन को दबा ले, ताकि आगे आने वाले वीडियो का नोटिफिकेशन मिल सके। चलते फ्रेंड्स, शुरू करते हैं आज का क्लास। तो आज की क्लास का पहला टॉपिक है क्षार। जल में घुलनशील क्षारक को क्षार कहते हैं। जल में घुलनशील क्षारक को क्षार कहते हैं। जो क्षारक जल में घुलनशील होते हैं, जो क्षारक जल में घुलनशील नहीं होते हैं उसे क्षार नहीं कहते हैं। अतः हम कह सकते हैं कि सभी क्षार क्षारक है, परंतु सभी क्षारक क्षार नहीं है। क्या फ्रेंड्स, कि जो क्षारक जल में घुलता है उसे क्षार कहते हैं, और जो क्षारक जल में नहीं घुलता है उसे क्षार नहीं कहते हैं। इसी के आधार पर सभी क्षारक क्षार नहीं होते, परंतु सभी क्षार क्षारक होते हैं। अगला टॉपिक से हमारा क्षारकों को बनाने की विधि। तो फ्रेंड्स, क्षारकों को बनाने की मुख्य विधियां इस प्रकार है। पहला है धातु एवं ऑक्सीजन के सीधे संयोग से। धातु एवं ऑक्सीजन के सीधे संयोग से। देखिए फ्रेंड्स, जब धातु हवा अथवा ऑक्सीजन में गर्म किया जाता है तो धातु के ऑक्साइड निर्मित होते हैं। जब धातु हवा अथवा ऑक्सीजन से गर्म किया जाता है तो धातु के ऑक्साइड निर्मित होते हैं। यहाँ पर देखिए फ्रेंड्स, ये अभिक्रियाएं हैं, ये अभिक्रियाएं दी गई है।
यहाँ पर क्या है फ्रेंड्स कि ये जो सोडियम है ये ऑक्सीजन से अभिक्रिया कर सोडियम ऑक्साइड है बनाता है, पोटासियम ऑक्सीजन से अभिक्रिया कर पोटासियम ऑक्साइड बनाता है, और कैल्शियम ऑक्सीजन से अभिक्रिया कर कैल्शियम ऑक्साइड बनाता है। इन धातुओं के ऑक्साइडों को जब जल में घोला जाता है तो धातु के हाइड्रोक्साइड का निर्माण होता है। तो सोडियम ऑक्साइड को जल के साथ अभिक्रिया कराते हैं तो सोडियम हाइड्रोक्साइड बनता है। पोटासियम ऑक्साइड को जल के साथ अभिक्रिया करते हैं तो पोटासियम हाइड्रोक्साइड बन जाती है। और कैल्शियम ऑक्साइड को जब जल से अभिक्रिया कराते हैं तो ये बन जाता है कैल्शियम हाइड्रोक्साइड। तो इस प्रकार फ्रेंड्स धातु एवं ऑक्सीजन के सीधे संयोग से क्षारक का निर्माण होता है, क्योंकि ये क्षारक है। फ्रेंड्स आगे दूसरा पॉइंट है, कुछ सक्रिय धातु पर जल अथवा जलवाष्प की अभिक्रिया से, कुछ सक्रिय धातु पर जल अथवा जलवाष्प की अभिक्रिया से भी क्षारक का निर्माण होता है। देखिए, कुछ सक्रिय धातु जैसे सोडियम और पोटासियम जब ठंडे जल से अभिक्रिया करते हैं तो धातु की ऑक्साइड बनते हैं एवं हाइड्रोजन गैस उत्सर्जित होती है। देखिए फ्रेंड्स, जब यहाँ पर सोडियम जल से अभिक्रिया कर रहा है तो सोडियम हाइड्रोक्साइड तो बनती ही है, साथ में यहाँ पर हाइड्रोजन गैस भी मुक्त होती है। देखिए, जब मैग्नीशियम जल से अभिक्रिया करती है अर्थात ये जलवाष्प है, तो मैग्नीशियम ऑक्साइड के साथ साथ जल भी बनती है। अगला, कुछ धातु के कार्बोनेट को गर्म करने पर, जब कैल्शियम कार्बोनेट को गर्म किया जाता है तो कैल्शियम ऑक्साइड एवं कार्बन डाइऑक्साइड निर्मित होते हैं। देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पर कैल्शियम कार्बोनेट को जब गर्म किया गया तो कैल्शियम ऑक्साइड पर के साथ साथ कार्बन डाइऑक्साइड भी बना है। अगला है, किसी लवण विलयन पर किसी क्षार के संयोग से, किसी लवण विलयन पर किसी क्षार के संयोग से जब सोडियम हाइड्रोक्साइड के जलीय विलयन में मैग्नीशियम सल्फेट का जलीय विलयन मिलाया जाता है तो मैग्नीशियम हाइड्रोक्साइड का अवक्षेप प्राप्त होता है एवं सोडियम सल्फेट विलयन अवशेष के रूप में रह जाती है। तो ये जो फ्रेंड्स है ये अवक्षेप है, क्योंकि इसमें देखिए हमने सिंबल लगाया, नीचे की तरफ तीर लगा दिया, तो नीचे की तरफ तीर बताता है अवक्षेप को, ठोस पदार्थ को, और ऊपर की तरफ तीर दिखाते रहता है गैस को, जो हमने यहाँ पर दिखाया। तो आइए फ्रेंड्स आगे, प्रबल क्षारक अर्थात भस्म, वे भस्म जो जलीय विलयन में करीब करीब पूर्णतः आयनित होकर काफी संख्या में हाइड्रोक्साइड आयन प्रदान करते हैं, हाइड्रोक्साइड आयन प्रदान करते हैं, उसे प्रबल भस्म कहते हैं। वे भस्म जो जलीय विलयन में करीब करीब पूर्णतः आयनित होकर काफी संख्या में हाइड्रोक्साइड आयन प्रदान करते हैं उसे प्रबल भस्म कहते हैं। जैसे NaOH sodium hydroxide, KOH potassium hydroxide. Friends, आगे अगला टॉपिक हमारा है दुर्बल क्षारक या दुर्बल भस्म। वे भस्म जो जलीय विलयन में आंशिक रूप से आयनित होकर कम संख्या में हाइड्रोक्साइड आयन प्रदान करते हैं। वे भस्म जो जलीय विलयन में आंशिक रूप से आयनित होकर कम संख्या में हाइड्रोक्साइड आयन प्रदान करते हैं उसे दुर्बल भस्म या दुर्बल क्षार कहते हैं। जैसे N H four O H, C A O H whole twice आदि। भस्मों या क्षारकों के भौतिक गुण, भस्मों या क्षारकों के भौतिक गुण हमारा अगला टॉपिक है। इसमें जो पहला पॉइंट है वो है भस्म स्वाद में तीखा होता है। दूसरा है भस्म का जलीय विलयन छूने से साबुन जैसा चिकना लगते हैं। अगला है कि अधिकांश भस्म रंगहीन होते हैं, अधिकांश भस्म रंगहीन होते हैं। कुछ भस्म जल में विलय होते हैं और कुछ अविलय होते हैं। कुछ भस्म जल में विलय होते हैं और कुछ अविलय होते हैं। अगला है कि टूथपेस्ट भस्म होता है, ये दांत की सुरक्षा करता है। टूथपेस्ट भस्म होता है, यह दांत की सुरक्षा करता है। ये लाल लिटमस पत्र को नीला कर देते हैं। BaOH एवं CaOH twice, BaOH और CaOH twice विषैले एवं हानिकारक होते हैं। अगला है भस्मों के उपयोग। भस्म के घरेलू उपयोग देखिए। चूना भस्म से मकान की पोताई करने में, चूना भस्म का प्रयोग मकान की पोताई करने में किया जाता है। अगला है जल की कठोरता को दूर करने में चूने का उपयोग। आगे है जल में उपस्थित कीटाणुओं को मारने के लिए चूने का उपयोग किया जाता है। आगे है कि जल को शुद्ध करने के लिए एल्यूमिनियम हाइड्रोक्साइड भस्म का उपयोग किया जाता है। जल की कठोरता को दूर करने के लिए एल्यूमिनियम हाइड्रोक्साइड भस्म का उपयोग किया जाता है।
आगे देखिए फ्रेंड्स, भस्मों के औद्योगिक उपयोग देखिए। पहला कि CuO मतलब कॉपर ऑक्साइड भस्म का उपयोग कांच उद्योग में किया जाता है। अगला, सोडियम हाइड्रोक्साइड भस्म का उपयोग साबुन उद्योग में किया जाता है। मैग्नीशियम ऑक्साइड भस्म का उपयोग दवा के निर्माण में किया जाता है। जिंक ऑक्साइड का उपयोग उजला पेंट बनाने में किया जाता है। एल्यूमिनियम ट्राइऑक्साइड का उपयोग सीमेंट बनाने में किया जाता है। सीमेंट बनाने में किया जाता है, अर्थात सीमेंट उद्योग में किया जाता है। अगला फ्रेंड्स, अम्लों के उपयोग। देखिए अम्लों के घरेलू उपयोग, गहनों को साफ करने में, बाथरूम की सफाई करने में, अग्निशामक के निर्माण में, हल्के धब्बों के निर्मूलन अम्लों द्वारा छुड़ाने में किया जाता है। हल्के धब्बों को छुड़ाने के लिए भी अम्ल का प्रयोग किया जाता है। तो क्या होती फ्रेंड्स, अम्ल के द्वारा गहनों की सफाई, बाथरूम की सफाई, अग्निशामक जो पदार्थ होता है आग बुझाने वाले, उसके निर्माण में भी किया जाता है, साथ साथ हल्के धब्बे को छुड़ाने के लिए भी किया जाता है। अगला होता है अम्लों का औद्योगिक उपयोग। तो फ्रेंड्स, नाइट्रिक अम्ल का प्रयोग विस्फोटक बनाने में किया जाता है। नाइट्रिक अम्ल का उपयोग विस्फोटक बनाने में किया जाता है। अम्लों का औद्योगिक उपयोग, नाइट्रिक अम्ल का उपयोग विस्फोटक बनाने में किया जाता है। गंधक अम्ल का प्रयोग खाद बनाने में किया जाता है। अम्ल का उपयोग रंग उद्योग में भी होता है। स्टोरेज बैटरी बनाने में भी अम्ल का उपयोग होता है। पेट्रोलियम के शुद्धिकरण में भी अम्ल का उपयोग होता है। तो फ्रेंड्स, ये था अम्लों के औद्योगिक उपयोग। आगे आते हैं, अम्ल और क्षारक में अंतर देखते हैं फ्रेंड्स। अम्ल और क्षारक में अंतर देखते हैं। देखिए फ्रेंड्स, अम्ल में पहला, अम्ल का स्वाद खट्टा होता है और क्षारक का स्वाद खारा होता है। दूसरा देखिए फ्रेंड्स, अम्ल में यह नीले लिटमस पत्र को लाल कर सकता है, परंतु क्षारक लाल लिटमस पत्र को नीला कर देता है। अम्ल में आइए, यह मेथिल ऑरेंज को लाल कर देता है, परंतु क्षारक मेथिल ऑरेंज को पीला कर देता है। अम्ल में देखिए, यह जल में विलय होकर हाइड्रोजन आयन देता है, परंतु क्षारक जल में विलय होकर हाइड्रोक्साइड आयन देता है। अम्ल क्षारक को उदासीन कर सकता है और क्षारक अम्ल को उदासीन कर देता है।
अम्ल का पीएच मान सात से कम होता है, जबकि क्षारक का पीएच मान सात से अधिक होता है। तो फ्रेंड्स, ये थे कुछ अम्ल एवं क्षारक के अंतर, जिसे आप याद रखोगे और एग्जाम में ये आपके लिए बहुत ही महत्वपूर्ण है। फ्रेंड्स, हम लोगों का अगला टॉपिक आता है क्षारक और क्षार में अंतर। क्षारक और क्षार में अंतर। पहला पॉइंट देखिए कि सभी क्षारक जल में विलय नहीं होते। सभी क्षारक जल में विलय नहीं होते, परंतु सभी क्षार जल में विलय होते हैं। दूसरा देखिए, सभी क्षारक क्षार नहीं होते, परंतु सभी क्षार क्षारक होते हैं। फ्रेंड्स, अगला टॉपिक हम लोगों का है सूचक, जिसे कहते हैं इंडिकेटर्स, जिसे कहते हैं इंडिकेटर्स। देखिए फ्रेंड्स कि एक अम्ल क्षारक सूचक वैसे पदार्थ होते हैं जो अम्लीय, क्षारकीय एवं उदासीन विलयनों में विभिन्न रंग प्रदर्शित करते हैं, विभिन्न रंग प्रदर्शित करते हैं। तो यहाँ पर क्या फ्रेंड्स कि सूचक है, अम्लीय विलयन है, क्षारकीय विलयन और उदासीन विलयन है। तो आते हैं फ्रेंड्स, नीला लिटमस विलयन अम्लीय विलयन को लाल कर देता है, क्षारकीय विलयन में कोई रंग परिवर्तन नहीं होता और उदासीन विलयन में भी किसी प्रकार का रंग परिवर्तन नहीं होता। यहाँ पर सूचक में आते अगला सूचक है लाल लिटमस विलयन। यह अम्लीय विलयन में के रंग में कोई परिवर्तन नहीं करता, परंतु क्षारकीय विलयन को नीला कर देता है, साथ ही उदासीन विलयन में भी कोई परिवर्तन नहीं करता। अगला हम लोगों का है मेथिल ऑरेंज, जो अम्लीय विलयन को लाल करता है, क्षारकीय विलयन को नीला करता है, साथ साथ उदासीन को नारंगी कर देता है। और फेनोल्फथेलिन, फेनोल्फथेलिन जो सूचक है हम लोगों का, वह अम्लीय विलयन को रंगहीन बनाता है, क्षारकीय विलयन को लाल कर देता है, उदासीन विलयन को भी रंगीन कर देता है। फ्रेंड्स, यहाँ पर कुछ प्रकार के सूचक है। पहला आ गया लिटमस। लिटमस विलयन बैंगनी रंग का प्राकृतिक रंजक होता है। लिटमस विलयन बैंगनी रंग का प्राकृतिक रंजक होता है, जो थैलोफाइटा समूह के लिचेन पौधे से निकाला जाता है। अगला है लिटमस पत्र। नीला एवं लाल लिटमस पत्र क्रमशः छन्ना पत्र के टुकड़े को नीला एवं लाल लिटमस विलयन में डुबोकर निकालने पर सूर्य प्रकाश में सुखाकर बनाया जाता है। नीला लिटमस पत्र अम्लीय विलयन को लाल कर देता है एवं लाल लिटमस पत्र क्षारकीय विलयन को नीला कर देता है।
फ्रेंड्स, अगला टॉपिक हम लोगों का मेथिल ऑरेंज, ये अगला सूचक है। मेथिल ऑरेंज अम्लीय विलयन को लाल रंग में परिणत कर देता है एवं क्षारकीय विलयन को पीले रंग में परिवर्तित करता है। फ्रेंड्स, कुछ घरेलू सूचक इस प्रकार है। हमारे घरेलू परिवेश में बहुत सारे प्राकृतिक पदार्थ हैं। हमारे घरेलू परिवेश में बहुत सारे प्राकृतिक पदार्थ जैसे लाल पत्ता गोभी, हल्दी, हाइड्रेजिया, पेटूनिया, जीरानियम इत्यादि तरह कई फूलों की रंगीन पंखुड़ियां किसी विलयन में अम्ल एवं क्षारक की उपस्थिति के सूचक हैं। तो फ्रेंड्स, क्या होती है कि कुछ घर में सूचक होते हैं, लाल पत्ता गोभी में भी कुछ होती है, हल्दी से भी रंगीन बनाया जा सकता है, तो ये भी एक प्रकार के सूचक है। अगला हम लोग है गंधकीय सूचक। कुछ ऐसे प्राकृतिक पदार्थ ज्ञात है जिनकी मौलिक गंध अम्लीय या क्षारकीय माध्यम में बदल जाती है। कुछ ऐसे पद, प्राकृतिक पदार्थ ज्ञात है जिनकी मौलिक गंध अम्लीय या क्षारकीय माध्यम में बदल जाती है, इसलिए इसका उपयोग अम्ल एवं क्षार की पहचान के लिए करते हैं। जैसे प्याज, लौंग का तेल, वैनिला इत्र, गंधकीय सूचक आदि। फ्रेंड्स, क्या है लवण? अगला टॉपिक हम लोगों का है लवण, जिसे Salt कहते हैं। वह रासायनिक यौगिक जो किसी अम्ल के हाइड्रोजन को धातु के द्वारा विस्थापित करने से बनता है। वह रासायनिक यौगिक जो किसी अम्ल के हाइड्रोजन को धातु के द्वारा विस्थापित करने से बनता है उसे लवण कहते हैं। जैसे देखिए फ्रेंड्स यहाँ पर कि जिंक जो एक धातु है वह H two S O four जो एक गंधक है उसे हाइड्रोजन को हटाकर जिंक सल्फेट बनाता है, जो एक प्रकार का लवण है। अथवा अम्ल और क्षारक के बीच की अभिक्रिया से, अम्ल और क्षारक के बीच की अभिक्रिया से जो जो उदासीन पदार्थ बनता है उसे लवण कहते हैं। लवण मुख्यतः निम्नलिखित प्रकार के होते हैं। पहला, सामान्य लवण। सामान्य लवण किसी अम्लीय यौगिक अणु से, किसी अम्लीय यौगिक अणु से हाइड्रोजन परमाणुओं के पूर्ण स्थानांतरण द्वारा निर्मित लवण सामान्य लवण कहलाते हैं। जैसे NaCl मतलब सोडियम, NaCl, K2SO4, KNO3, Na3PO4 आदि, ये सभी क्या है फ्रेंड्स? सामान्य लवण है। अगला है अम्लीय लवण। किसी अम्ल के अणु में उपस्थित विस्थाप्य हाइड्रोजन परमाणुओं के, किसी अम्ल के अणु में उपस्थित विस्थाप्य हाइड्रोजन परमाणुओं के धातु या धातु सदृश समूह द्वारा, धातु या धातु सदृश समूह द्वारा आंशिक विस्थापन के फलस्वरूप जो लवण प्राप्त होती है उसे अम्लीय लवण कहते हैं। तो फ्रेंड्स यहाँ पर देखिए कि H2SO4 जो गंधक है उसके द्वारा सोडियम हाइड्रोक्साइड की अभिक्रिया होती है, जिसके फलस्वरूप सोडियम हाइड्राइड सल्फेट प्राप्त होता है। NaHSO4 जो एक प्रकार का लवण है। अगला है क्षारकीय लवण। किसी क्षारक के अणु में उपस्थित हाइड्रोक्सिल समूहों के अम्लों द्वारा आंशिक विस्थापन के फलस्वरूप प्राप्त लवण को क्षारकीय लवण कहते हैं। किसी क्षारक के अणुओं में उपस्थित हाइड्रोक्सिल समूहों के अम्लों द्वारा आंशिक विस्थापन के फलस्वरूप प्राप्त लवण को क्षारकीय लवण कहते हैं। अगला है मिश्रित लवण। अगला है मिश्रित लवण। वैसे लवण जिसमें एक से अधिक अम्लीय अथवा क्षारकीय समूह उपस्थित होते हैं, वैसे लवण जिसमें एक से अधिक अम्लीय अथवा क्षारकीय समूह उपस्थित होते हैं उसे मिश्रित लवण कहते हैं, जैसे NaKSO4। अगला, लवणों को बनाने की विधि। लवणों को बनाने की विधि। लवणों को बनाने की मुख्यतः निम्नलिखित विधियां हैं। पहला, धातु एवं अम्ल की अभिक्रिया से। धातु एवं अम्ल की अभिक्रिया से भी लवण को बनाया जाता है। देखिए फ्रेंड्स क्या होती है, कुछ विशिष्ट धातु जैसे जिंक एवं मैग्नीशियम कुछ अम्लों जैसे हाइड्रोक्लोरिक अम्ल अथवा सल्फ्यूरिक अम्ल के साथ अभिक्रिया कर लवण एवं जल बनाते हैं। लवण एवं जल बनाते हैं। फ्रेंड्स ये रहा उसकी अभिक्रिया। आगे, अम्ल एवं क्षारक की अभिक्रिया से सभी अम्ल, अम्ल एवं क्षारक की अभिक्रिया से भी लवण का निर्माण होता है। सभी अम्ल एवं क्षारक अभिक्रिया द्वारा, विशेषकर उदासीनकरण अभिक्रियाओं द्वारा, विशेषकर उदासीनीकरण अभिक्रियाओं द्वारा लवण उत्पन्न करते हैं। सोडियम हाइड्रोक्साइड हाइड्रोक्लोरिक अम्ल से अभिक्रिया कर सोडियम क्लोराइड एवं जल बनाते हैं। सोडियम क्लोराइड एक लवण है।
किसी धातु एवं अधातु के सीधे संयोग से भी लवण का निर्माण होता है। सोडियम एवं क्लोरीन सीधे संयोग कर सोडियम क्लोराइड का निर्माण करते हैं। अभिक्रिया देखिए फ्रेंड्स सामने दी गई है। अगला है कि किसी अम्लीय ऑक्साइड और क्षारकीय ऑक्साइड का संयोग से भी लवण का निर्माण होता है। कैल्शियम ऑक्साइड कार्बन डाइऑक्साइड से अभिक्रिया कर कैल्शियम कार्बोनेट का निर्माण करते हैं। देखिए फ्रेंड्स ये सभी सामने है। अगला आता है हम लोगों का फ्रेंड्स भास्मिक लवण। अगला आता है भास्मिक लवण। जब किसी अम्ल द्वारा किसी भस्म का आंशिक रूप से उदासीनीकरण होता है, जब किसी अम्ल द्वारा किसी भस्म का आंशिक रूप से उदासीनीकरण होता है तो इस अभिक्रिया के फलस्वरूप प्राप्त लवण को भास्मिक लवण कहते हैं। इस अभिक्रिया के फलस्वरूप प्राप्त लवण को भास्मिक लवण कहते हैं। अगला है लवणों का उपयोग। लवणों का उपयोग। तो फ्रेंड्स लवणों का जो उपयोग है वो हमारे दैनिक जीवन में भी होता है। चलते फ्रेंड्स दैनिक जीवन में लवण का उपयोग। साधारण नमक का उपयोग हमारे दैनिक भोजन में आवश्यक रूप से किया जाता है। फ्रेंड्स ये जो लवण है नमक, इसका उपयोग हमारे दैनिक जीवन में भोजन में आवश्यक रूप से होता है। हिम मिश्रण तैयार करने में भी साधारण नमक का प्रयोग किया जाता है। जैसे फ्रेंड्स हम लोग आइसक्रीम कहते हैं, उसमें भी साधारण नमक का उपयोग किया जाता है। धोबन सोडा का उपयोग कपड़ों की धुलाई में किया जाता है। धोबन सोडा जो एक प्रकार का लवण है, उसका उपयोग कपड़ों की धुलाई में किया जाता है। अगला, खाने वाले सोडा का उपयोग बेकिंग पाउडर के रूप में रसोई घर में होता है। खाने वाला सोडा का उपयोग बेकिंग पाउडर के रूप में रसोई घर में होता है। अगला है, पेट की अम्लीयता को दूर करने या कम करने के लिए भी खाने वाले सोडा का उपयोग किया जाता है। अगला है, फिटकरी का उपयोग गंदे पानी को साफ करके पीने योग्य बनाने में किया जाता है। गंदे पानी को साफ करके पीने लायक बनाने के लिए फिटकरी का उपयोग किया जाता है। अगला है, प्लास्टर ऑफ पेरिस का उपयोग टूटे अंगों को प्लास्टर करने तथा सांचे एवं मूर्तियां बनाने के लिए किया जाता है। फ्रेंड्स ये थे कुछ हमारे घरेलू उपयोग के लवण। तो आगे फ्रेंड्स औद्योगिक उपयोग के लवण देखिए। इसमें पहला है कि सोडियम क्लोराइड का उपयोग कास्टिक सोडा, धोबन सोडा, क्लोरीन, हाइड्रोक्लोरिक अम्ल आदि के औद्योगिक उत्पादन में किया जाता है। अगला हो गया कि सोडियम कार्बोनेट का उपयोग कांच उद्योग में कास्टिक सोडा के निर्माण में एवं अपमार्जक बनाने में किया जाता है।
अगला आ गया कि पोटासियम नाइट्रेट का उपयोग गन पाउडर यानी बारूद बनाने में, उर्वरक के रूप में, आतिशबाजी का सामान बनाने में एवं कांच उद्योग में किया जाता है। पोटासियम नाइट्रेट का उपयोग गन पाउडर यानी बारूद बनाने में, उर्वरक के रूप में, आतिशबाजी का सामान बनाने में एवं कांच उद्योग में किया जाता है। अगला, फास्फोरस का मुख्य उपयोग दिया सलाई उद्योग में किया जाता है। फास्फोरस का मुख्य उपयोग दिया सलाई उद्योग में किया जाता है। अगला, तूतिया या कॉपर सल्फेट का उपयोग कवकनाशी के रूप में विद्युत लेपन में तथा रंगाई एवं छपाई में होता है। तूतिया या कॉपर सल्फेट का उपयोग कवकनाशी के रूप में विद्युत लेपन में तथा रंगाई एवं छपाई में होता है। अगला है, पोटास एलम का उपयोग कपड़ों की रंगाई में रंग बंधक के रूप में किया जाता है। अगला आ गया फ्रेंड्स हम लोगों का टॉपिक जो है वह है, तो फ्रेंड्स इस प्रकार ये रहा हम लोगों का औद्योगिक उत्पादन की लवण। फ्रेंड्स हमारा अगला टॉपिक है निर्जलीकरण, जिसे डिहाइड्रेशन कहते हैं। लवण एवं जल की कमी के कारण उत्पन्न स्थिति को निर्जलीकरण कहते हैं। लवण एवं जल की कमी के कारण उत्पन्न स्थिति को निर्जलीकरण कहते हैं, जो जानलेवा हो सकता है। निर्जलीकरण होने पर शरीर में लवण, विशेषकर नमक तथा चीनी युक्त जल अत्यधिक मात्रा में पीना चाहिए। अर्थात फ्रेंड्स, जब हमारे शरीर में पानी की कमी महसूस हो या निर्जलीकरण की अवस्था हो जाए तो पानी में नींबू, नींबू कहते हैं, पानी में नमक और चीनी का घोल बनाकर पीना चाहिए। तो नमक और चीनी का घोल बनाकर पीना चाहिए। फ्रेंड्स ये रहा हम लोगों का अगला टॉपिक जो है पीएच स्केल। किसी विलयन की अम्लीयता अथवा क्षारकता को हाइड्रोजन आयन की सांद्रता के फलन के रूप में व्यक्त करते हैं, जो फलन विलयन का पीएच कहलाता है। अर्थात किसी जलीय विलयन का पीएच हाइड्रोजन आयन, किसी जलीय विलयन का पीएच हाइड्रोजन आयन सांद्रण के व्युत्क्रम के लघुगणक के बराबर होता है। किसी जलीय विलयन का पीएच हाइड्रोजन आयन के सांद्रण के व्युत्क्रम के लघुगणक के बराबर होता है। तो फ्रेंड्स ये रहा हम लोगों के पीएच का फॉर्मूला। आगे का टॉपिक है फ्रेंड्स पीएच स्केल की महत्वपूर्ण बातें, अर्थात पीएच स्केल से संबंधित कुछ महत्वपूर्ण बातें। पहला, अम्लीय विलयन का पीएच मान सात से कम होता है। दूसरा, पीएच मान जितना अधिक होगा विलयन उतना ही अधिक क्षारकीय होगा।
उदासीन विलयन अथवा शुद्ध जल का पीएच मान सात होता है। क्षारकीय विलयन का पीएच मान सात से अधिक होता है। पीएच मान जितना कम होगा विलयन उतना ही अधिक अम्लीय होगा। तो क्या होता है फ्रेंड्स कि सात पर तो विलयन उदासीन होता है, सात से अधिक होने के बाद वह क्षारकीय अर्थात नमकीन हो जाती है और जिसे आप कड़वा कहते हो। लेकिन अगर सात से कम हो जाए तो वह खट्टा कहलाता है। अगला टॉपिक हमारा कि हमारे दैनिक जीवन में पीएच का महत्व। हमारे दैनिक जीवन में पीएच का महत्व। पीएच का महत्व हमारे दैनिक जीवन में बहुत अधिक है, जिसे निम्नलिखित उदाहरणों द्वारा समझा जा सकता है। पहला है हमारे पाचन तंत्र में अम्ल खाद्य पदार्थों के पाचन में बहुत हद तक सहायता पहुंचाते हैं, लेकिन जब इस अम्ल की मात्रा पेट में ज़्यादा हो जाती है तो पेट में जलन आरंभ हो जाती है। पेट में जलन आरंभ हो जाती है। इस अत्यधिक अम्लों को कोई हल्का क्षारक जैसे मैग्नीशियम हाइड्रोक्साइड मिलाकर उदासीन बना दिया जाता है, जिससे पेट को राहत महसूस होती है। इस हल्के क्षारक को एंटासिड कहते हैं। इस हल्के क्षारक को एंटासिड कहते हैं। क्या होती है फ्रेंड्स कि अम्ल जो होती है कि भोजन के पाचन के लिए बहुत महत्वपूर्ण होता है, परंतु जब पेट में इसकी मात्रा अधिक हो जाती है तो ये पीड़ादायक होता है, कष्टदायक होता है। तो अम्ल की मात्रा को दूर करने के लिए हमें हल्के क्षारक का उपयोग करना पड़ता है, जिससे इसे उदासीन बना देता है और हमें दर्द से, कष्ट से राहत मिल जाती है। और ऐसे और ऐसे अम्ल को और ऐसे क्षारक को एंटासिड कहते हैं। ऐसे क्षारक को एंटासिड कहते हैं। दूसरा है अम्लों के कारण दंत क्षय। तो फ्रेंड्स क्या होता है कि अम्ल के कारण ही दंत का क्षय होता है। जब हम मीठे खाद्य पदार्थों को खाते हैं, जब हम मीठे खाद्य पदार्थों को खाते हैं तो हमारे मुंह में उपस्थित जीवाणु इन खाद्य पदार्थों के अवशिष्ट टुकड़ों को विघटित कर अम्ल उत्पन्न करते हैं, जो हमारे दांतों के चारों ओर जमा होने लगते हैं। जब इन उत्पन्न हुए अम्ल के पीएच मान 5.5 से कम होता है तो दंत वल्क का क्षय होने लगता है। क्या होता है फ्रेंड्स कि जब कोई हम मीठे पदार्थ खाते हैं और उनका कण हमारे दांतों में रह जाते हैं तो ऐसी अवस्था में अवस्था में जीवाणु उनके कणों को विघटित कर एक प्रकार का अम्ल बनाता है, जिसका पीएच मान 5.5 से कम होने पर हमारे दंत का जो ऊपर का कवच है, कठोर कवच जिसे दंतवल्क कहते हैं, उसका क्षय प्रारंभ हो जाता है और हमारे दांत झड़ते हैं, दांत में छिद्र हो जाते हैं, आदि आदि। अगला, थके हुए मांसपेशियों में अम्ल उत्पन्न होता।
थके हुए मांसपेशियों में अम्ल का उत्पन्न होना। क्या होता है फ्रेंड्स कि हमारे शरीर की जो भी मांसपेशियां थकी होती है उसमें अम्ल का उत्पादन हो जाता है। कभी-कभी भौतिक अभ्यास के दौरान मांसपेशियां थक जाती है। इन मांसपेशियों में कड़ापन एवं असहनीय दर्द का मूल कारण इन मांसपेशियों में लैक्टिक अम्ल का उत्पन्न होना है। क्या होता है फ्रेंड्स, जब हम किसी प्रकार के कार्य करते हैं तो उस अवस्था में हमारे मांसपेशियों में दर्द होती है, क्योंकि वैसी स्थिति में लैक्टिक अम्ल हमारे शरीर में जम जाते हैं। मांसपेशियों में थकान उत्पन्न होने से ऑक्सीजन की आपूर्ति घट जाती है। जब मांसपेशियों में थकान होती है तो ऑक्सीजन की आपूर्ति घट जाती है, जिसके कारण मांसपेशियों में ऑक्सी उपापचय की प्रक्रिया शुरू हो जाती है। अगला है मिट्टी का पीएच। मिट्टी का पीएच मान सामान्य तौर पर मिट्टी अम्लीय होते हैं। मिट्टी अम्लीय होते हैं। पौधों की उपयुक्त वृद्धि के लिए एक निश्चित पीएच परास की मिट्टी की आवश्यकता होती है। पौधों की उपयुक्त वृद्धि के लिए एक निश्चित पीएच परास के मिट्टी की आवश्यकता होती है। पौधों का उपयुक्त विकास क्षारीय मिट्टी में संभव नहीं है। पौधों का उपयुक्त विकास क्षारीय मिट्टी में संभव नहीं है, इसलिए इसलिए उच्च अम्लीयता वाले मिट्टी पर शुष्क चूना, बुझा हुआ चूना अथवा कैल्शियम कार्बोनेट के छिड़काव कर इससे थोड़ी अम्लीयता को इसके थोड़े अम्लीयता को घटाकर पौधों के विकास करने योग्य उपयुक्त बनाया जाता है। क्या होती फ्रेंड्स कि वैसे फ्रेंड्स पौधों पौधे जो है वह अम्लीय मिट्टी में ही होते, परंतु अगर अम्ल की मात्रा मिट्टी में ज़्यादा हो तो पौधे नहीं उगते। उस अवस्था में हमें चूना का छिड़काव करना चाहिए या कैल्शियम कार्बोनेट का करना चाहिए, जिससे क्या होगा कि वह उसकी अम्लीयता को घटा देगा। अगला, कुछ जंतु एवं पौधों में अम्ल का पाया जाना, जैसे मधुमक्खी के डंक में एक अम्ल पाया जाता है, जिसके डंक मारने पर इसी अम्ल को छोड़ने के कारण डंक वाले स्थान पर जलने वाला दर्द होता है। इसलिए दुर्बल क्षारक का उपयोग करने से डंक वाले घाव को राहत मिलती है। अर्थात ये दुर्बल क्षारक खाने वाला सोडा है कि जब मधुमक्खी काटे तो उस जगह पर उस जगह पर खाने वाला सोडा लगाने से राहत मिलती है।
इसी प्रकार नेटल वाले पौधों की पत्तियों में भी डंक नुमा बाल पाए जाते हैं, जो यदि गलती से भी शरीर के किसी अंग में चुभ जाती है तो जलने वाला दर्द होता है। डंक वाले स्थान को यदि डाक पौधे के पत्तियों से रगड़ा जाए तो यह दर्द दूर हो जाता है। फ्रेंड्स, नेटल जिसे हम अपने लोकल भाषा में कबछुआ कहते हैं, तो इसके डंक में भी अम्ल ही होती है। आगे फ्रेंड्स, कुछ उपयोगी लवण इस प्रकार है। पहला है सोडियम क्लोराइड, जिसे हम साधारण नमक कहते हैं, जिसे हम साधारण नमक कहते हैं। सोडियम हाइड्रोक्साइड तथा हाइड्रोक्लोरिक अम्ल की अभिक्रिया से सोडियम क्लोराइड प्राप्त होता है। तो फ्रेंड्स, ये रहा उसकी अभिक्रिया। और फ्रेंड्स, इसके उपयोग के बारे में उसे हम जानते हैं, आप सभी जानते होंगे, इसलिए यहाँ पर क्या है कि हमने उसका उपयोग नहीं डाला। आगे है सोडियम हाइड्रोक्साइड, जिसे कास्टिक सोडा कहते हैं। अगला है सोडियम हाइड्रोक्साइड, जिसे कास्टिक सोडा कहते हैं, जो है NaOH। देखिए फ्रेंड्स, सोडियम हाइड्रोक्साइड को क्लोर एल्कली विधि द्वारा बनाया जाता है। इस विधि में सोडियम क्लोराइड के संतृप्त जलीय विलयन का विद्युत अपघटन किया जाता है। संतृप्त जलीय विलयन का विद्युत अपघटन किया जाता है। जैसे two N A C L plus H two O, two N A O H plus C L two H two. तो फ्रेंड्स, यहाँ पर जो ये है सोडियम हाइड्रोक्साइड बन गया सोडियम क्लोराइड और जल की अभिक्रिया के कारण। तो फ्रेंड्स, यहाँ पर क्या है कि ये अभिक्रिया है इसका, आप इसे देखिए। आगे चलते फ्रेंड्स, सोडियम हाइड्रोक्साइड अर्थात कास्टिक सोडा के उपयोग पर धातुओं से ग्रीज हटाने में इसका उपयोग किया जाता है। दूसरा, साबुन, अपमार्जक एवं कागज के निर्माण में भी इसका उपयोग होता है। आगे, कृत्रिम फाइबर, कृत्रिम वस्त्र, रेशे आदि के निर्माण में भी इसका उपयोग होता है। अगला है बॉक्साइड अयस्क के शुद्धिकरण में भी इसका उपयोग किया जाता है। बॉक्साइड अयस्क के शुद्धिकरण में भी सोडियम हाइड्रोक्साइड का उपयोग किया जाता है। अगला है ब्लीचिंग पाउडर, जिसे कहते हैं हम विरंजक चूर्ण। ठोस बुझे हुए चूने पर 313 केल्विन पर क्लोरीन गैस प्रवाहित करने से, ठोस बुझे हुए चूने पर 313 केल्विन पर क्लोरीन गैस प्रवाहित करने से विरंजक चूर्ण बनता है। यहाँ देखिए फ्रेंड्स, ये है ठोस बुझे हुए चूर्ण, इस पर क्लोरीन गैस का प्रवाह हुआ, जिसके कारण CaOCl2 अर्थात विरंजक चूर्ण प्राप्त हुआ।
तो आते विरंजक चूर्ण के गुणधर्म पर। यह हल्का पीला लिए सफेद चूर्ण है जो क्लोरीन जैसी गंध रखती है। क्या होता है फ्रेंड्स कि ये हल्का पीला लिया हुआ, हल्का सा पीलापन का है, इसलिए यह हल्का पीला लिए हुए सफेद चूर्ण है जो क्लोरीन जैसी गंध देता है। दूसरा, यह अस्थायी यौगिक है, यह अस्थायी यौगिक है। तीसरा, यह वायुमंडलीय नमी और कार्बन डाइऑक्साइड द्वारा अपघटित हो जाता है। अगला, वायु में छोड़ देने पर इससे क्लोरीन गैस बाहर निकलती है। वायु में अगर आप ब्लीचिंग पाउडर को छोड़ दीजिएगा तो क्लोरीन गैस बाहर निकलेगी। अगला, यह तनु अम्लों से अभिक्रिया कर डाइक्लोराइड बनाता है। यह तनु अम्लों से अभिक्रिया कर डाइक्लोराइड बनाता है। अगला था फ्रेंड्स विरंजक चूर्ण के उपयोग। तो विरंजक चूर्ण का उपयोग लॉन्ड्री में विरंजन के लिए होता है। अगला, कीटाणुनाशक के रूप में जल को शुद्ध करने में भी इसका उपयोग किया जाता है। अगला, जल की कागज की फैक्ट्री में लकड़ी के मजा तथा कपड़ा उद्योग में सूती एवं लिनेन के विरंजन के लिए भी इसका उपयोग किया जाता है। अगला, कई रासायनिक उद्योगों में भी एक उपचायक के रूप में इसका उपयोग किया जाता है। अगला फ्रेंड्स हम लोगों का बेकिंग सोडा, जिसे हम लोग खाने वाला सोडा कहते हैं। देखिए फ्रेंड्स, कच्चे पदार्थों जैसे अमोनिया, जल, कार्बन डाइऑक्साइड में सोडियम क्लोराइड का उपयोग कर बेकिंग सोडा का निर्माण किया जाता है। सोडियम क्लोराइड का उपयोग कर बेकिंग सोडा का निर्माण किया जाता है। गुणधर्म पर पहला है कि बेकिंग सोडा एक रवादार सफेद ठोस पदार्थ है। बेकिंग सोडा एक रवादार सफेद ठोस पदार्थ है। दूसरा है, यह जल में कम घुलनशील है। तीसरा है, इसका जलीय विलयन क्षारीय होता है, इसलिए इसका जलीय विलयन लाल लिटमस पत्र को नीला कर देता है। अगला, इसका पीएच मान सात से अधिक होता है, अतः यह दुर्बल संक्षारक क्षारक है। अगला, खाना पकाते समय जब यह गर्म होता है तब सोडियम कार्बोनेट, जल एवं कार्बन डाइऑक्साइड गैस प्राप्त होता है। तो फ्रेंड्स इसको देखिए, ये जो विघटन हुआ है उष्मा मिलने पर ये इसमें विघटित हो गया है, जो मैंने नाम लिखा था उसके रूप में। यहाँ पर जो जो दिया गया है उस सभी में ये विघटित हो चुका है। तो आगे आते फ्रेंड्स, सोडियम कार्बोनेट या धोवन सोडा। तो क्या होता है फ्रेंड्स कि बेकिंग सोडा को गर्म करके सोडियम कार्बोनेट बनाया जाता है। बेकिंग सोडा को गर्म करके सोडियम कार्बोनेट बनाया जाता है।
तो देखिए यहाँ पर बेकिंग सोडा दी गई है। बेकिंग सोडा को यहाँ पर जब गर्म किया गया तो बना सोडियम कार्बोनेट, जल और कार्बन डाइऑक्साइड। तो हमें केवल सोडियम कार्बोनेट से कम था। आगे है कि प्राप्त सोडियम कार्बोनेट को जल से क्रिस्टलीकृत करने से धोवन सोडा प्राप्त होता है। जब इस सोडियम कार्बोनेट को जल के साथ अभिक्रिया करा देंगे तो ये धोवन सोडा प्राप्त हो जाएगा, जिसे धोबिया सोडा भी कहते हैं। आगे फ्रेंड्स, सोडियम कार्बोनेट के गुणधर्म, सोडियम कार्बोनेट के गुणधर्म या धोबन सोडा के गुणधर्म, या धोबन सोडा के गुणधर्म। पहला है यह सफेद पारदर्शी रवादार पदार्थ है, यह सफेद पारदर्शी रवादार पदार्थ है। अगला है कि यह जल में घुलनशील है और जलीय घोल लाल लिटमस को नीला कर देता है, और इसका जलीय घोल क्या होता है कि लाल लिटमस को नीला कर देता है, अतः इसका जलीय घोल क्षारीय भी होता है, अतः इसका जलीय घोल क्षारीय होता है। अगला है इसको गर्म करने पर यह दस अणु रवा जल को खो देता है। ये जो यहाँ पर फ्रेंड्स जो दस अणु है जल का, वह ये खो देता है और निर्जलीय Na2CO3 बनता है, और निर्जलीय Na2CO3 बनता है, जिसे हम लोग बेकिंग सोडा कहते हैं। तो ये धोबिया सोडा बेकिंग सोडा में परिवर्तित हो जाते हैं। ये फ्रेंड्स धोबन सोडा का उपयोग, यहाँ है धोबन सोडा का उपयोग। तो देखिए फ्रेंड्स, जल की अस्थायी कठोरता को हटाकर मृदु जल बनाने में होता है। धोबन सोडा का उपयोग क्या होता है कि जल की अस्थायी कठोरता को हटाकर मृदु जल बनाने में होता है। अगला है किसका उपयोग कांच, साबुन एवं कागज उद्योग में भी होता है। धोबन सोडा का उपयोग कांच, साबुन एवं कागज उद्योग में भी होता है। अगला है कि प्रयोगशाला में अभिकर्मक के रूप में भी धोबन सोडा का उपयोग होता है। आगे है पेट्रोलियम को शुद्ध करने में भी धोबन सोडा का उपयोग किया जाता है। पेट्रोलियम को शुद्ध करने में भी धोबन सोडा का उपयोग किया जाता है। आगे है घरेलू कार्यों में शोधन अभिकर्मक के रूप में धोबन सोडा का उपयोग होता है। घरेलू कार्यों में शोधन अभिकर्मक के रूप में धोबन सोडा का उपयोग होता है। आगे है बोरेक्स, कास्टिक सोडा तथा सोडियम के अन्य यौगिक, बोरेक्स, कास्टिक सोडा तथा सोडियम के अन्य यौगिक के निर्माण में भी इसका उपयोग किया जाता है। तो फ्रेंड्स ये था धोबन सोडा के उपयोग। और फ्रेंड्स ये अगला हम लोगों का है, वह है प्लास्टर ऑफ पेरिस, वह है प्लास्टर ऑफ पेरिस। तो फ्रेंड्स कि जिप्सम को इस्पात के बर्तन में, जिप्सम को इस्पात के बर्तन में तीन सौ तिहत्तर केल्विन अर्थात 100 डिग्री सेल्सियस ताप पर गर्म करने से यह जल के डेढ़ अणु का त्याग कर प्लास्टर ऑफ पेरिस बनाता है। यह जल के डेढ़ अणु का त्याग कर प्लास्टर ऑफ पेरिस बनाता है। तो फ्रेंड्स यहाँ पर देखिए, यहाँ पर जिप्सम का जब हमने 373 केल्विन पर गर्म किया जिप्सम को तो क्या बना है, ये यहाँ पर बन गया सी ए एस ओ फोर, जिसे प्लास्टर ऑफ पेरिस कहते हैं। C A S O four dot half H two O, ये हो गया प्लास्टर ऑफ पेरिस। तो फ्रेंड्स प्लास्टर ऑफ पेरिस के गुणधर्म क्या है, तो देखिए पहला, यह सफेद चूर्ण होता है, प्लास्टर ऑफ पेरिस सफेद चूर्ण होता है। दूसरा है, यह जल के साथ तेजी से अभिक्रिया करता है। फ्रेंड्स क्या होती है कि प्लास्टर ऑफ पेरिस जल से तेजी में अभिक्रिया कर लेता है। अगला है इसका उपयोग है, प्लास्टर ऑफ पेरिस का उपयोग है। पहला, शल्य चिकित्सा में टूटी हुई हड्डियों को सही जगह व्यवस्थित करने में इसका प्लास्टर ऑफ पेरिस का उपयोग किया जाता है। दूसरा है, दंत चिकित्सा में अनुपयोगी पदार्थों के उत्पादन में, दंत चिकित्सा में कुछ पदार्थों के उपयोग कर कुछ उपयोगी पदार्थों को बनाने के लिए भी इसका उपयोग किया जाता है। दंत चिकित्सा में भी कुछ अनुपयोगी पदार्थों को बनाने के लिए भी प्लास्टर ऑफ पेरिस का उपयोग किया जाता है। अगला है, खिड़कियों दरवाजों के छिद्रों को बंद करने में भी प्लास्टर ऑफ पेरिस का उपयोग किया जाता है। अगला है, खिलौनों, सजावट के सामानों, मूर्तियों तथा इसके सांचे बनाने में भी इसका उपयोग किया जाता है। खिलौने, सजावट के सामानों, मूर्तियों तथा इसके सांचे बनाने में भी प्लास्टर ऑफ पेरिस का उपयोग किया जाता है। अगला है, अग्निरोधक पदार्थ बनाने में भी इसका उपयोग किया जाता है। प्लास्टर ऑफ पेरिस का उपयोग अग्निरोधक पदार्थ बनाने में भी किया जाता है, अर्थात आग को रोकने वाला। अगला है कि दीवारों को चिकना करने में एवं दीवारों पर अलंकृत अभिकल्पों को बनाने में भी प्लास्टर ऑफ पेरिस का उपयोग किया जाता है। क्या करने में फ्रेंड्स, दीवार को चिकना बनाने के लिए भी प्लास्टर ऑफ पेरिस का ही प्रयोग करते हैं और दीवार पर कुछ सजावटी चित्रों को बनाने के लिए भी प्लास्टर ऑफ पेरिस का उपयोग किया जाता है। अगला है, प्रयोगशाला में उपकरणों के वायु अंतरालों को सील करने, प्रयोगशाला में उपकरणों के वायु अंतरालों को सील करने, सील करके वायुरोधी बनाने में भी प्लास्टर ऑफ पेरिस का उपयोग किया जाता है। तो क्या होता है फ्रेंड्स कि जो हवा आने वाली होती है प्रयोगशाला में, उसके छिद्र को प्लास्टर ऑफ पेरिस से बंद कर उसे वायुरोधी बना देते। तो फ्रेंड्स इसी के साथ हम लोगों का ये अम्ल क्षारक और लवण जो चैप्टर था दूसरा केमिस्ट्री के, वह खत्म हुआ, वह समाप्त हो गया। तो फ्रेंड्स आपको ये क्लास कैसे लगा, यह बेहतर था या नहीं, ये चैप्टर आपको कैसा लगा, इस क्लास में बताए गए टॉपिक्स आपको कैसा लगा, ये आप हमें कमेंट करके अवश्य बताएंगे। तो फ्रेंड्स मिलते हैं अगले चैप्टर में, तब तक के लिए जय हिंद, थैंक्स फॉर वॉचिंग।